तो हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fantasy legend Akhada में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे काटोलुनिया रेड और बार्सिलोना इंटरनेशनल के बीच खेले जाने वाले दोस्तों आज के ECS Spain T ten match के बारे में, जो कि दोस्तों आज के दिन का दूसरा मैच रहेगा, सेकंड मैच रहेगा इस ECS Spain T ten का। तो इस वीडियो में दोस्तों आप लोग को मैं उन सभी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में बताना चाहता हूं जो जो आपकी टीम में होने चाहिए। और एक चीज़ आपको यहाँ बताऊंगा कि ऐसे कौन से छः से सात प्लेयर हैं दोस्तों जिनको आपको अपनी टीम में रखना है, तो इस वीडियो में ही आप लोग को पता चलेगा, ठीक है। और चैनल पे नए हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल्कुल रखो यार आप लोग, ठीक है। सब्सक्राइब नहीं करते हो बिल्कुल सब्सक्राइब करो। और अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो देर क्यों यार, जुड़ जाओ ना भाई टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम में ही तो आपको सभी अपडेट मिलेंगे। इस मैच से रिलेटेड टॉस एंड लाइनअप के अपडेट चाहिए कि नहीं चाहिए तो यही आपको मिलेंगे, सभी चीज़ें आपको मिलेंगी टेलीग्राम चैनल पे। Best captain vice captain team कैसे बनाना है, ठीक है, कैसा किसको कैप्टन करें किसको वाइस कैप्टन करें, कौन कौन से प्लेयर्स हैं इंपॉर्टेंट हैं, बेस्ट सीवीसी कौन है, सभी चीज़ें बताऊंगा, गेम चेंजर कौन है। तो बिल्कुल आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना यार, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक मैं दे दिया हूँ एक तो डिस्क्रिप्शन में और एक कमेंट सेक्शन, दोनों जगह वहीं से ज्वाइन होना। फेक चैनल बहुत बन चुके हैं हमारे नाम पे, ठीक है। किसी को भी एक रुपया देने की ज़रूरत नहीं हमारे नाम से, अगर कोई भी मांगे पैसा तो बिल्कुल भी नहीं देना है आपको, ठीक है। आप लोग को सही टेलीग्राम चैनल और ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल पे ही आप लोग को ज्वाइन होना है। चलिए दोस्तों बात करें मैच के बारे में और प्लेयर्स के बारे में। तो दोस्तों ये मैच नंबर बयासी रहेगा इस E C S Spain T ten का, C R D B I के बीच खेला जाएगा। तीन बज के पंद्रह मिनट में मैच स्टार्ट होगा। वेदर की बात करें तो रेन के चांस नहीं है यहाँ पे। सेम वेन्यू पे मैच रहेगा। पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो बैलेंस सरफेस देखने को मिलेगा इस वेन्यू पे दोस्तों। लास्ट अस्सी मैच खेले जा चुके हैं यहाँ पे। बैटिंग फर्स्ट ने छत्तीस मैच, बैटिंग सेकंड ने चवालीस मैच यहाँ पे विन किया है। Head to head match record देख लो एक बार दोनों टीमों का, तो एक मैच खेला गया है जिसमें दोस्तों CRD की टीम ने बार्सिलोना इंटरनेशनल को हराया था, ठीक है। BI की टीम बहुत ख़राब है, उनका परफॉर्मेंस आपको बताता हूँ आगे। एवरेज स्कोर आपको सौ से एक सौ तीस के बीच में देखने को मिलेगा। बात करें दोस्तों टीम CRD के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो दोस्तों टीम CRD अभी तक अपना पंद्रह मैच खेली है और इन पंद्रह मैच में दोस्तों इनकी टीम ने यहाँ पे आप देख सकते हो मात्र दोस्तों छः मैच विन किया है और लगभग दोस्तों नौ मैच इसने हारा है, ठीक है। तब छः मैच विन किया, नौ मैच हारी है। तो अभी जो CRD की टीम है ना परफॉर्म ठीक ठाक कर रही है। लास्ट के चार मैचेस कंटिन्यू विन किया है, तो ये लास्ट के जो चार मैचेस थे काफ़ी अच्छे रहे उसके। उससे पहले दोस्तों परफॉर्मेंस बहुत ख़राब था। अली हसन यहाँ से ओपन करते हैं इमरान संडल के साथ और दोनों ही ठीक ठाक प्लेयर हैं। इमरान संडल दोस्तों स्टार्टिंग में आउट ऑफ फॉर्म था, लेकिन अभी जो लास्ट का तीन चार मैचेस देखोगे ना उसमें इसने ठीक ठाक परफॉर्म किया है, तो ये इसका इंपॉर्टेंस बढ़ जा रहा है। प्लस दो ओवर की बॉलिंग इसका फिक्स है, ठीक है। दो ओवर का बॉलिंग करेगा प्लस टॉप ऑर्डर पे बैटिंग, तो इसको तो लेना पड़ेगा यार, ठीक है। कभी भी विकेट लेगा, कभी भी रन्स कर सकता है, तो रिस्क नहीं लेना, अपनी टीम में लेकर के चलना। अली हसन उनके साथ जो रहेंगे वो भी काफ़ी डिसेंट परफॉर्म किए इस सीरीज़ में, देख सकते हो, इनको भी लेकर के चलो। तो दोनों ओपनर जो है ना इंपॉर्टेंट होने चाहिए आपके लिए, टीम में रहने चाहिए, तो लेकर के चलेंगे।
अफाक शाह दिखेंगे, वन डाउन पे बैटिंग आ जाते हैं, कभी कभी वन डाउन पे नहीं आते। मेरत इनका कहानी अलग है, मेरे साथ जब जब मैं लेता हूँ तब तक फ्लॉप जाते हैं और नहीं लेता तो दोस्तों हिट करते हैं, अच्छा अच्छा पॉइंट दे करके जाते हैं, तो ये प्रॉब्लम रहता है हमेशा मेरा। आज मैं देखूंगा लाइनअप के अकॉर्डिंग, फिर इसको लेकर के चलूँगा। बाकी इस सीरीज़ में इसका परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक रहता है, बॉलिंग भी कभी कभी कर लेता है पार्ट टाइम। उसके बाद दोस्तों रहमान उल्ला आपको दिखेंगे इस सीरीज़ में दोस्तों, कंसिस्टेंट रन जो कर रहा है यही प्लेयर है और हर मैच में ये रन्स करता हुआ दिखेगा आपको, 20 रन, 30 रन, उनतालीस, इकसठ, तो बेहतरीन प्लेयर है। विकेट कीपिंग प्लस ये कर रहा है तो विकेट कीपिंग से भी पॉइंट्स देगा, तो बिल्कुल लेकर के चलेंगे। उसके बाद दोस्तों वजराकत अली, ये भी शानदार प्लेयर है जो कि दो ओवर की बॉलिंग कर रहा है प्लस टॉप ऑर्डर पे बैटिंग, तो इसको भी लेकर के चलेंगे। बैटिंग आता है तो दोस्तों बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेता है ये, अगर बैटिंग ना आए तो फिर क्या ही कर सकते हैं। बॉलिंग से ज़्यादा अभी तक तो उतना खास नहीं है, लेकिन एक एक विकेट यहाँ पे मैचेस में लिए हैं इसने, तो इसको देख लेना, ट्राई करना रहेगा। तो अजहर अहमद खेलेगा तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट रहेगा। लास्ट का दो दो मैच खेला था, उसमें दोस्तों एक मैच में तीन विकेट लिया था, एक मैच में जीरो विकेट। हालांकि डेथ में बॉलिंग करने आया था, टेंथ ओवर भी कर रहा था, फिर भी इसको टेंथ ओवर में विकेट नहीं मिले। अगर खेलता है तो देख लेना, डेथ में बॉलिंग करेगा, प्लेयर काफ़ी शानदार है ये, ठीक है। बैटिंग भी कर सकता है लेकिन बैटिंग से चांस नहीं मिला है। एबिड हुसैन, अगर इनके पास प्रॉपर बैटिंग बॉलिंग नहीं रहेगा तब इसको मौका मिलेगा, तब इसको ले सकते हैं, वरना फिर इसको ड्रॉप करके चलना। बाकी इसके पास भी कैपेबिलिटी है रन्स करने का, प्लस ये कभी-कभी बॉलिंग भी किया है इस सीरीज़ में, देख सकते हो फर्स्ट स्टार्टिंग में जब खेला था तब इसने बॉलिंग भी किया था। तो लाइनअप में अगर आता है तो देख लीजिएगा कि इनके पास प्रॉपर बैट्समैन और बॉलर हैं कि नहीं, वरना फिर इसको लेना पड़ेगा आपको टीम में, इंपॉर्टेंट हो जाएगा ये। मोअज्जम रसूल, ये भी दो ओवर की बॉलिंग करता हुआ दिखेगा आपको। पर्सनली दोस्तों मोअज्जम रसूल के बारे में बताऊं तो इसका बैटिंग भी मुझे ठीक लगता है, प्लस बॉलिंग भी ठीक लगता है, क्योंकि विकेट्स भी लिया है। देख सकते हो इस सीरीज़ में यहाँ पे आप सभी सभी जितने भी दोस्तों चौदह पंद्रह मैचेस खेले हैं ना इसने, सभी प्लेयर्स के एक एक सॉरी एक एक मैच के यहाँ पे रिकॉर्ड आपको दिखेगा आपको, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। जीरो विकेट दो ओवर डाल के, यहाँ पे एक विकेट दो ओवर डाल के, यहाँ पे जीरो विकेट एक ओवर डाल के, ब्रैकेट में है ओवर्स हैं, ये सभी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हो। तुफैल खान है, तुफैल खान कभी भी गेम में आ जाता है, इसका कोई फिक्स नहीं रहता कि इस मैच में चलेगा, लेकिन दोस्तों मैं इसको प्रेफरेंस नहीं दे रहा हूँ क्योंकि स्लोअर बॉलर्स की अभी बहुत कुटाई हो रही है इस मैच में। बाकी नीचे के दोनों प्लेयर उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। फ़खर नवाज को जीएल में ले लेना, इनको भी जीएल वगैरह में देख लीजिएगा, लेना रहेगा तो रोटेट मार लेना, बाकी उतने इंपॉर्टेंट तो नहीं लगे मुझे। यहाँ पे दोस्तों जो मेरी टीम में रहने वाले हैं अली हसन, इमरान संडल, ये दो प्लेयर्स तो फिक्स रहेंगे। बाकी दोस्तों रहमान उल्लाह, इसको भी मैं फिक्स रखूँगा टीम में। वजराकत अली को भी लेकर के चलूँगा। अजहर अहमद है, ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, इन पे फोकस करना। बाकी दोस्तों यहाँ से मोअज्जम रसूल है, इन पे भी फोकस करना, ठीक है। एबिड हुसैन, अफक शाह, ये दो प्लेयर भी अच्छे हैं, इनको फोकस करना है तो आप अपने लाइनअप और बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग ले लेना देखने के बाद। बाकी इनके बेंच में दोस्तों तनवीर इकबाल जैसे प्लेयर्स हैं, ये काफ़ी अच्छे हैं, खेलते हैं तो बिल्कुल टीम में लेकर के चलेंगे। जितने भी बेंच के प्लेयर्स हैं इनके रिकॉर्ड देख लो, ठीक ठाक प्लेयर्स हैं। अगर इनमें से कोई भी खेलता है तो आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम पे।
बात करूँ यहाँ पे स्टार्टिंग के ओवर की दोस्तों तो इमरान संडल है, वजराकत अली है। डेथ ओवर्स में दोस्तों मोअज्जम रसूल हैं, अजहर अहमद आपको डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। आगे बात करें दोस्तों टीम बार्सिलोना इंटरनेशनल के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में तो दोस्तों इनकी टीम ने अभी तक तेरह मैच खेला है और तेरह मैच में सिर्फ एक मैच जीता है, बाकी दोस्तों बारह के बारह मैचेस हारी है इनकी टीम। तो परफॉर्मेंस बहुत ख़राब है इनकी टीम का। यहाँ से सिर्फ दो या तीन प्लेयर लेकर के ही चलो आप लोग। अली ओसामा और जे वोंग ये दोनों लास्ट मैच ओपन किया था जो कि ओपन नहीं करते हैं ये दोनों प्लेयर। मैं आपको बता दूं इस मैच में ओपन नहीं करेंगे, लेकिन लास्ट मैच के अकॉर्डिंग मुझे लाइनअप लिखना रहता है तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है दोस्तों, ठीक है। ओपनिंग कौन आएगा ये भी फिक्स नहीं रहता इनकी टीम का, कोई भी ओपनिंग के लिए आ जाता है, किसी भी मैच में फिक्स नहीं है कि इनका ओपनिंग प्लेयर यही है और यही दोनों ओपनिंग करने के लिए आएंगे, तो कब हर मैच में चेंज होता रहता है इनका ओपनिंग, ठीक है। अली ओसामा और जे वोंग ने ओपन किया था, ठीक है। अली ओसामा बढ़िया प्लेयर है, नो डाउट, इसने परफॉर्मेंस किया है अपने ओवरऑल मैचेस जितने भी खेले हैं, लेकिन इसको चांस बहुत कम दिया जाता है। तो देख लेना लाइनअप में अगर आता है अली ओसामा तो इन पे फोकस कर सकते हो, क्योंकि लास्ट मैच तीस रन इन्होंने किया था। जे वोंग नहीं लेंगे दोस्तों, परफॉर्मेंस बहुत ख़राब रहता है इसका और उतना क्वालिटी प्लेयर नहीं है, ठीक है। लास्ट मैच ओपन करवा दिया था टीम ने, क्योंकि अब इनकी टीम हारी गई लगभग, तो दोस्तों अब चाह रही है कि अपने जो प्लेयर्स हैं उनको भी मौका दें सबको, तो किसी को भी ओपनिंग भेज सकता है इनकी टीम। श्री राम भोसले आपको दिखेंगे जो कि दोस्तों दो ओवर की बॉलिंग करेंगे प्लस टॉप ऑर्डर पर बैटिंग, तो इनको लेकर के चलना ही चलना है। दो ओवर की बॉलिंग प्रॉपर कर रहे हैं, टॉप ऑर्डर पर बैटिंग कर रहे हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनको लेंगे। उमेर राजी भी बढ़िया प्लेयर है जो कि एक से दो ओवर की बॉलिंग आपको करते हुए दिखेंगे, प्लस टॉप ऑर्डर पर बैटिंग है, तो इनको भी अपनी टीम में प्रेफरेंस ज़रूर देना इंपॉर्टेंट रहेगा। इस सीरीज़ में परफॉर्मेंस की बात करें तो आप देख सकते हो दोस्तों काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, बैटिंग भी कर लेते हैं प्लस बॉलिंग भी, तो लाइनअप में अगर आएंगे तो बिल्कुल लेकर के चलेंगे। मोहसिन नवाज़ हैं, लास्ट मैच खेले थे, चार रन बना करके आउट हुए थे, रिकॉर्ड एक मैच में एक विकेट है, डी ओ डी डी खेले हैं, देख लीजिएगा अगर फिर से लाइनअप में आते हैं तो ध्यान दीजिएगा, बॉलिंग वगैरह मिले तो फिर और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बुरहान एजाज है, बैटिंग थोड़ा बहुत है इनके पास, क्योंकि लास्ट के दो मैचेस में दोस्तों इन्होंने बैटिंग से भी थोड़ा बहुत किया, सत्रह रन एक में, चौबीस not out. Bowling से दोस्तों उतना एडवांटेज नहीं मिल रहा है, प्लस ये ये बॉलिंग लेकिन करते हैं और इन्होंने विकेट्स भी लिए हैं, दो विकेट एक विकेट दो विकेट दो विकेट, तो इन्होंने विकेट लिए हैं। हालांकि लास्ट के बहुत सारे मैचेस ऐसे हैं जिसमें विकेटलेस गए हैं, लेकिन प्लेयर अच्छा है क्योंकि बैटिंग भी इसका ठीक ठाक लगा मुझे, बैटिंग देख करके ट्राई करके चल सकते हो। जेम्स बेंटली हैं, लास्ट मैच अट्ठाईस, उससे पहले उन्नीस रन, इनके पास भी बैटिंग का एबिलिटी है, थोड़ा बहुत हिटिंग कर लेते हैं, प्लस इनकी बॉलिंग भी फिक्स है एक से दो ओवर का, तो इनको लेकर के चलना है, कभी कभी टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने के लिए भी आ जाते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको देखेंगे विशेष जग्गर, ये भी बढ़िया प्लेयर है, विशेष जग्गर अच्छा ऑप्शन है आपके लिए, लेकिन लास्ट के तीन मैच में ये भी विकेटलेस चला है, ठीक है। लास्ट के तीन मैचेस में देखो काफ़ी घटिया परफॉर्मेंस था। बैटिंग से उम्मीद मत रखना, बॉलिंग से ही रखना, ठीक है। ड्रॉप करना चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो, लेना चाहो तो लेकर के भी चल सकते हो। नीचे से दोस्तों पेप गोंजलेज हैं, जीएल वगैरह में लेना है तो इनको लेकर के चलो, ठीक है। कारण ओडोनल है, इनको भी जीएल में ही लेकर के चलूँगा, स्मॉल लीग में नहीं लूँगा दोस्तों। हालांकि लास्ट के दोनों मैचेस में एक एक विकेट इनके नाम है, यहाँ पे सॉरी दो ओवर डाला था इन्होंने, ठीक है, ये मैंने तीन लिखा गया है, दो ओवर डाला था और अच्छा बॉलिंग किया था इन्होंने, दोनों मैच में एक एक विकेट लेकर के गए हैं लास्ट के, ठीक है, लास्ट अभी जो कल खेला गया था। सुपिन सोलिंता इनको ड्रॉप करके चलेंगे दोस्तों, उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ से जो प्लेयर मैं अपनी टीम में लूँगा तो बहुत कम प्लेयर्स हैं जिनको मैं प्रेफरेंस दे रहा हूँ। श्री राम भोसले उनमें हैं, उमर रज्जी हैं, इनको लेकर के चलूँगा। और यहाँ से बुरहान इजाज हैं, जेम्स बेंटली, इन पे फोकस करना। विशेष जगह को देख सकते हो, अपने अकॉर्डिंग लेना रहेगा तो बाकी मैं नहीं लिया हूँ अभी। इनके बेंच में दोस्तों अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं, क्रिस्टिंजर खेलेगा तो इंपॉर्टेंट है, इमरान फारिद इंपॉर्टेंट है, टॉम कॉल्थर्ड हैं, तो इन प्लेयर्स को देख लेना। ये लाइनअप में नहीं थे, लास्ट मैच नहीं खेले थे तो मैं इसे इनको बेंच में डाला हूँ। बाकी ये प्लेयर्स को आपको पता होगा परफॉर्मेंस इनका कैसा रहता है। स्टार्टिंग ओवर की बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे श्री राम भोसले हैं, बुरहान इजाज हैं, डेथ ओवर्स में बुरहान इजाज हैं, विशेष जेगर आपको बॉलिंग करते दिखेंगे डेथ में। तो ये तो हो गया ओवरऑल प्लेयर के स्टेट्स के बारे में। बात करें एक डेमो टीम की तो दोस्तों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दिखेंगे आर उल्लाह, ये प्लेयर काफ़ी शानदार परफॉर्म कर रहे हैं और विकेट कीपिंग में दोस्तों इससे अच्छा ऑप्शन मुझे और कोई नहीं दिखा तो मैं इनको ही लूँगा, बाकी के प्लेयर्स पे फोकस नहीं करना, ठीक है। बैटिंग सेक्शन की तरफ आएँ तो अली हसन आपके लिए इंपॉर्टेंट होने चाहिए, इनको लेकर के चलना। वजराकत अली ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, इसको लेकर चलेंगे। श्री राम भोसले ये भी अच्छा ऑप्शन है, उमर रची है, तो ये चार प्लेयर जो हैं यहाँ से लेकर के चलना। अफक शाह हैं, इनको फिफ्टी फिफ्टी कॉल रहता है मेरा हमेशा दोस्तों, ठीक है, क्योंकि ये ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको मैं टीम में लूँ तो दोस्तों परफॉर्मेंस नहीं देते और इनकी वजह से मेरा लॉस होता है कभी कभी, ठीक है। कॉल थर्ड अगर लाइनअप में आएंगे तो इन पे फोकस करना, ठीक है। तो ये दो प्लेयर हैं, इन पे फोकस किया जा सकता है। बाकी नीचे जो है ना उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे मैं ऑलराउंडर सेक्शन में आता हूँ और यहाँ से दोस्तों इमरान फारिद अगर लाइनअप में आएंगे तो देखना, जैगर को देखिएगा, ये भी अच्छा ऑप्शन है, बॉलिंग ठीक ठाक करता है ये, हालांकि लास्ट के तीन मैच में विकेट लेस है जैगर, लेकिन इंपॉर्टेंट है। इमरान संडल यहाँ से लेकर के चलूँगा, ठीक है। बेंटली को लेकर के फिर से जा रहा हूँ दोस्तों, बेंटली एक बढ़िया ऑप्शन है, बैटिंग कैपेबिलिटी है इसके पास, प्लस बॉलिंग भी कर रहा है, तो इनको लेकर के चलेंगे। क्रिस्टिंजर अगर लाइनअप में आएंगे तो इनको ध्यान देना, होक अगर आएंगे तो इनको भी ध्यान दे करके चलना। बाकी नीचे के जो प्लेयर हैं यहाँ से अजहर अहमद, ये अगर लाइनअप में रहेगा दोस्तों ये मेरी टीम में बिल्कुल रहेगा। अट्ठाईस परसेंट सिलेक्शन यहाँ पे दिखा रहा है, प्लेयर काफ़ी शानदार है, टीम में लेकर के चल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जैगर पे फोकस करते हो तो आई फारिद और एस अहमद हैं, ये अगर खेलते हैं तो इन पे फोकस करना, ठीक है, अच्छे प्लेयर्स हैं। बॉलिंग सेक्शन में आता हूँ, मुअज्जम रसूल इंपॉर्टेंट है, बुरहान इजाज हैं, इनको लेकर के चलूँगा। तुफैल खान को ले सकते हो लेने के लिए, लेकिन मैं नहीं लिया हूँ। अली ओसामा यहाँ से नहीं लिया हूँ दोस्तों। तो ये दस प्लेयर तो यहाँ से हो गए, बाकी दोस्तों एक प्लेयर मुझे और चाहिए, तो यहाँ पे मैं जैगर को ही अपनी टीम में लेकर के जा रहा हूँ, क्योंकि ये प्लेयर काफ़ी शानदार है। अगर जैगर नहीं लोगे तो फिर अफक साहब के लिए भी अच्छे ऑप्शन रहेंगे, इनको भी फोकस कर सकते हो। लेकिन जैगर को भी टीम में लेकर के चलो आप लोग, मुझे लग रहा है कि जैगर काफ़ी बढ़िया कर सकते हैं। और ये मेरी दोस्तों इस मैच की डेमो टीम है। यहाँ पे मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ तो देखो अली हसन, श्री राम भोसले अच्छे ऑप्शन है, इमरान संडल आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए अच्छे ऑप्शन है। तो ये तीन ऑप्शन ही हैं जिनको मैं कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकता हूँ अपने मैच में। बाकी दोस्तों मेरी final team, final captain vice captain आपको मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम चैनल पे, तो आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.